अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। Welcome back to my YouTube channel. So girl, सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर आपने अभी तक नहीं किया हुआ, और बेल आइकॉन को प्रेस कर लें ताकि आपको नोटिफिकेशन टाइम पे मिले। सो, जनाब आज हम review करने वाले हैं वन स्टेप ड्रायर की, Revlon की। ऑलरेडी हम review कर चुके हैं, बट मैं आपको Revlon का ब्रश दिखा रही हूँ जिसका review किया था मैंने, जो कि आप आराम से घर पे यूज़ कर सकते हैं अगर आपको ब्लो ड्रायर बहुत पसंद है। अच्छा जनाब, अब हम बारी आ गई इसकी one step hair dryer styler tube की, जो कि एग्जैक्टली लगता है Revlon के ब्रश के जैसा। आपको दिखाती हूँ, इसकी लुक सेम वैसी ही है। डेफिनेटली इसका कलर और उसके कलर में फ़र्क है क्योंकि ये ट्यूब है, वो Revlon का है, और अदरवाइज़ इसका जो स्टाइल है वो उसी तरह से है, उतनी ही वर्थ है, उतनी ही लेंथ है इसकी भी और उसकी भी उसी तरह से एग्जैक्टली आप लोग देख सकते हैं। थोड़ी सी स्टाइल में Revlon का ब्रश जो ऊपर से होल्ड करने वाला है उसका स्टाइल थोड़ा सा डिफरेंट है, इसका थोड़ा सा डिफरेंट है, बट अदर देन that आप देख सकते हैं कि इसके जो ब्रश का स्टाइल है सेम वैसा ही है जैसा कि Revlon के वन स्टेप का है। अब मैं आपको दिखाती हूँ Revlon का वन स्टेप जो है उसके अंदर है cool effect, low and high. इसके अंदर जो है वो off, low, middle and high है। इसके अंदर कूलिंग वाला इफ़ेक्ट मूड नहीं है, ठीक है जी। बट एनीवेज हम इसे यूज़ करते हैं। फ़र्स्ट टाइम आप लोगों के सामने यूज़ करूँगी। हाफ पे मैं Revlon यूज़ करूँगी और हाफ पे इस ब्रश को यूज़ करूँगी ताकि आप लोगों को आइडिया हो जाए कि ये कैसा काम करता है। सो, मैंने सीरम अप्लाई कर लिया था नहाने के बाद, मतलब बाल धोने के बाद, और अभी मेरे बाल जो हैं वो सिक्सटी परसेंट तक ड्राई हो चुके हैं, फोर्टी परसेंट जो है वो अभी हैं। और इस स्टेप पे, मतलब इस टाइम पे आके मैं अपने बालों को ब्लो ड्राई करती हूँ। इस इसके बाद जो है मेरे बाल मुझे लगता है ज़्यादा ड्राई हो जाए तो मज़ा नहीं आता ब्लो ड्राई करने का, और इससे पहले बहुत गीले होते हैं तो तब बहुत टाइम लग जाता है। सो, मेरे बाल थोड़ा सा टाइम लेते हैं ड्राई होने में, इसलिए मैं थोड़ा सा टाइम वेट कर लेती हूँ। अच्छा जी, अब मैंने हाफ़ पोर्शन डिवाइड किया है इस साइड पे, हाफ हाफ पे दोनों यूज़ करेंगे ब्रश। तो review करने का मकसद ये है कि मैं आप लोगों को बता सकूं कि इस ब्रश को अगर आप बाय करते हैं तो ये क्या सेम Revlon के ब्रश जैसा ही रिज़ल्ट देता है या नहीं देता है। सो, उसके लिए पहले डेफिनेटली आपके सामने एक दफ़ा यूज़ करना पड़ेगा मुझे Revlon का ब्रश, ताकि आपको आइडिया हो सके कि मैं इसको किस तरीके से यूज़ करती हूँ और इसका रिज़ल्ट क्या आता है। सो, जिनके बाल बहुत फ्रिजी होते हैं या जिनके बालों में वॉल्यूम इतना नहीं होता बट बाल बहुत पतले होते हैं, उनके लिए भी अगर आपका बाल हेयर फॉल हो रहा है तो फिर तो ये ब्रश आपके लिए अच्छा नहीं है, क्योंकि इसमें ब्रश में आ, बाल निकलते हैं। ब्रश वैसे भी आप करते हैं या ब्लो ड्राई करते हैं तो बाल वैसे ही निकलते हैं। सो अगर आपका हेयर फॉल है बहुत ज़्यादा तो प्लीज़ अवॉइड किया करें ऐसे टाइम में इस तरह की कोई भी हीटिंग डिवाइस यूज़ करने में। अदर देन that आप यूज़ कर सकते हैं और ये बहुत ही ईजी है, ट्रैवल फ्रेंडली है। सबसे बड़ी बात यह है कि आप कहीं पे भी जाते हैं, आपको ब्लो ड्राई कराना पसंद है तो आप इसी ब्रश के साथ खुद कर सकते हैं आराम से घर में बैठ के। और आप देख सकते हैं अब ये मेरे बाल शॉर्ट हैं तो मैं इनको साथ साथ डेफिनेटली ब्रश ड्रायर दोबारा करूँगी। अब मैं स्टेप ओपन करती जाऊँगी बालों के और उनको ब्लो ड्राई करती जाऊँगी। इस तरीके से आपको पहले मैं इस साइड की टेक्निक थोड़ी सी बता देती हूँ ताकि आपको आइडिया हो। बैक से हमेशा बालों को स्ट्रेट करना स्टार्ट करें या ब्लो ड्राई करना स्टार्ट करें, क्योंकि जब आप फ्रंट से करेंगे तो उलझ जाते हैं बाल और जब उलझ जाएंगे तो मज़ा नहीं आएगा और सही से होंगे भी नहीं। सो हमेशा बैक से स्टार्ट करें। जब भी आप सैलून भी जाते हैं वो भी हमेशा बैक से स्टार्ट करते हैं ताकि बाल उलझे नहीं और ब्लो ड्राई या स्ट्रेट या कर्ल सब मज़े के लगें। तो हम हमेशा बैक से स्टार्ट करते हैं। और दूसरी बात ये कि इस ब्रश का जो स्टाइल है उसमें आपके बाल वैसे ही नहीं फंसते, बट फिर भी आपका हाथ थक जाता है जब आप फ्रंट से पहले कर लेते हो और बैक से बाद में करते हो, तो आपका बैक मज़े का होगा तो फ्रंट अच्छा लगेगा। सो मैंने बैक से स्टार्ट किया, इस तरह से सेक्शन ओपन करती गई और बालों को एक दफ़ा इनवर्ड, एक दफ़ा आउटवर्ड एंड then inward ही किया है मैंने बालों को ब्लो ड्राई, क्योंकि आ, मेरे शॉर्ट हेयर हैं और मुझे इनवर्ड वाला लुक अच्छा लगता है, मज़े का लगता है। आ, अगर आपके लॉन्ग है तो आप आउटवर्ड कर सकते हैं, बट इनवर्ड में ही ज़्यादातर ब्लो ड्राई लुक अच्छी लगती है। सो इस तरीके से आ, इस ब्रश में भी फ्रंट पे हीटर है जो कि हीट निकालता है और आपके बालों को ड्राई करता जाता है। प्लीज़ बी केयरफुल, आप ब्रिसल्स पे हाथ मत लगाएं, ठीक है जी। अब ये ऊपर वाला सेक्शन इस तरीके से मैंने ड्राई कर लिया है। अब आपको दिखाती हूँ मैं बाल अपने एक साइड के किस तरह से मेरे बाल जो हैं Revlon के साथ ब्लो ड्राई होके लगते हैं। आप देख सकते हैं वॉल्यूम बड़ा मज़े का आ गया है। और अब हम यूज़ करेंगे इसका ड्यूब इस साइड पे। अच्छा, मैंने इसको प्लग इन कर दिया है एंड then uh, मैं सेक्शंस ओपन करूँगी और सेम टेक्निक के साथ मैं इस साइड के बालों को भी ब्लो ड्राई करूँगी। मेरे बाल काफ़ी छोटे हैं तो जनाब ब्रश के अंदर आते हैं, निकल जाते हैं। <laughs> सो एनीवेज um, अच्छा, मैं साइड पे इस तरीके से करने के बाद ब्रश को बैक पे भी लेके जाऊंगी अपने हाथ को, ताकि मेरे साइड पे सारे ना सेट हो जाए। uh, आप देख सकते हैं इस तरीके से अगर साइड पे सिर्फ करती रहूँगी तो डेफिनेटली ये इस तरह से सेट होंगे, तो जो कि अच्छे नहीं लगते। सो हमें ये बैक पे सेट करने हैं और मैंने इस तरह से बैक पे जाके साथ साथ सेक्शन ओपन किया और साइड पे करूँगी पहले एक दफ़ा ड्राई, फिर मैं बैक से करूँगी ताकि मेरे बालों में वेव जो है अच्छे तरीके से निकल जाए और मेरे बाल जो हैं वो स्ट्रेट हो जाएं। अब इस ब्रश की बात करते हैं तो ये ब्रश काफ़ी लाइट वेट है और Revlon के ब्रश के मुकाबले में। Revlon का ब्रश जो है वो थोड़ा सा हैवी है और एक टाइम के बाद मेरे हाथ थक जाता है। एनीवेज, इसमें मेरा हाथ थका नहीं है और मुझे ये लग रहा था शायद ये उतना मज़े का रिज़ल्ट देगा नहीं, तो मैंने सोचा यही था कि let's see देखते हैं क्या बनता है, बट ये बालों को सेम उसी तरीके से ही स्ट्रेट कर रहा है। मैंने जो इसके मोड यूज़ किए हैं, मैंने सिर्फ लो एंड मीडियम यूज़ किया है। यहाँ पे मैं स्टार्ट मैंने लो से किया था और फिर मैं यहाँ तक जब पहुँची थी तो मैं मीडियम से ही कर रही थी ताकि मेरे बाल जो हैं वो जल्दी थोड़े से सेट हो जाएं। आप हाई पे भी कर सकते हैं। शोर जो है Revlon के ब्रशेस का सेम वैसा ही है जैसा कि ब्लो ड्राई का होता है। ड्रायर जब भी हम यूज़ करते हैं, चाहे हम सैलून पे जाके करें, उन पे अच्छा खासा नॉइस होता है। तो इसी तरीके से Revlon के ब्रश में भी है और इस ब्रश में भी है। तो आपने घबराना नहीं है इस बात से कभी भी कि ये बहुत शोर कर रहा है, क्या पता आपका ब्रश शोर ना कर रहा हो, क्योंकि अक्सर लोग मुझसे ये बाय करने के बाद ये पूछते हैं, तो मैं उन्हें भी बताती हूँ नहीं भाई ब्लो ड्रायर का शोर होता है, सो बेयर करें और इन्जॉय करें। <laughs> तो देख सकते हैं आप लोग, अब मैंने बैक के बालों को भी उस तरीके से पकड़ के फ्रंट और बैक दोनों तरीके से किया। अब मैं फ्रंट के बालों को इस तरह से ब्लो ड्राई कर रही हूँ। फ्रंट के बाल जो मैंने छोड़ दिए थे उनको भी मैं इसी ब्रश के साथ ही करूँगी ताकि वॉल्यूम एक ही तरह का आए और अलग अलग नहीं लगे। और इस तरीके से वैसे तो खैर सारे बाल ही एक तरह का हो गया है ब्लो ड्राई। बिल्कुल भी इस ब्रश के साथ कोई ऐसा फील नहीं हुआ मुझे कि मैं ड्यूप यूज़ कर रही हूँ। आपके सामने देखें कितना मज़े का वॉल्यूम आ गया और एक मज़ेदार सी लुक आ गई है। मुझे बहुत मज़ा आया है इसको यूज़ करके। सबसे बड़ी बात ये कि थोड़ा लाइट वेट है, Revlon का थोड़ा हैवी है और अगेन इसका जो थाउजेंड what का ये ब्रश है और इजीली ये हमारे जो इलेक्ट्रिसिटी है उस पर चल जाता है। इसके लिए कोई अलग से डिवाइस आपको यूज़ नहीं करनी पड़ेगी। मुझे Revlon के लिए भी नहीं यूज़ करनी पड़ी थी। अक्सर लोगों के Revlon के साथ प्रॉब्लम ये चलती है और उनको फिर कन्वर्टर लगाना पड़ता है, लेकिन ऐसा मेरे ब्रश के साथ नहीं हुआ और इसके साथ भी नहीं हुआ। सिर्फ मुझे जो इसका इशू लगा वो ये कि Revlon की वायर जो कि बहुत लंबी है वो मैं कहीं दूर भी लगा लूँ तो आराम से हो जाती है। इसकी वायर उतनी लंबी नहीं है, लेकिन इसकी वायर बहुत छोटी भी नहीं है। अगर आप मतलब थोड़ा सा दूर आपका स्विच बोर्ड है तो आराम से आप यूज़ कर सकते हैं। सो मैंने फ्रंट के बालों को दोबारा से किया क्योंकि मेरे बेबी हेयर जो थे वो थोड़ा सा तंग कर रहे थे, मैंने इस तरह से दोबारा से कर लिया। अब आप देख सकते हैं कि ब्लो ड्राई करने के बाद आप कहीं पर भी बालों को सेट करें बड़े मज़े के हो जाते हैं। सो मेरी तरफ से गर्ल्स ये ब्रश हाईली रिकमेंडेड है, आप लोग यूज़ कर सकते हैं, आप लोग ट्राई कर सकते हैं। अगर आप ब्लो ड्राई लवर हैं और आप ट्रैवल भी करते हैं और आपने कहीं किसी पे डिपेंड नहीं करना, this brush is really very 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 good for blow dry. मज़े की लुक, बाउंसी, मज़े के बाल हो जाते हैं अच्छे से, हेल्दी लुक आती है और स्ट्रेट फ्रिज फ्री, मतलब मज़ेदार। वाइट दिखा रही हूँ मैं आपको, चाहे जो कि आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि थोड़ी सी उससे छोटी है। तो मेरी तरफ से आप इसको बाय कर सकते हैं, इंजॉय कर सकते हैं। Thank you, अल्लाह हाफिज़।